खमा गनीसा welcome back to our channel. My name is Krishna Rathore. जैसा कि मैंने कहा था कि मैं अपने जो भी wedding का कलेक्शन होगा वो मैं बताऊंगी, तो आज जो है अपना handbag, clutch, sling bag और potli बैग बताने वाली हूँ। जिन भी लड़कियों की अभी शादी होने वाली है या अब वो लोग प्लान कर रहे हैं कि कैसे शॉपिंग करें, तो इससे आपको बहुत आइडिया मिल जाएगा कि राजपूती सूट पे आप किस तरीके से clutch और सब ले सकते हैं।
ये वाला जो handbag है मैंने दुकान से लिया था, कोई फेमस ब्रांड का नहीं है, फिर भी आठ सौ रुपये लगे थे क्योंकि इसकी क्वालिटी बहुत अच्छी है। आपको ऑनलाइन साइट पे भी इस टाइप का मिल जाएगा। मुझे ज़्यादातर तो ऐसे कड़क handbag ज़्यादा अच्छे लगते हैं जो कैरी करते वक्त या रखते वक्त फोल्ड ना हो। ये मेरा फेवरेट potli बैग है। शोरूम में और भी कलर अवेलेबल थे, पर मैंने गोल्डन कलर इसलिए लिया क्योंकि ये मेरी सारी पोशाक के साथ मैच कर जाएगा। ये मुझे शोरूम से मिला चौदह सौ पचास में। इंस्टाग्राम पेज पे आपको मिल जाएंगे। प्राइस थोड़ी सी ज़्यादा रहती है उनकी, और ऐसा है कि अगर कोई डिफेक्ट आ गया तो कुछ पेजेस ऐसे होते हैं कि रिटर्न नहीं लेते हैं। मुझे एक अच्छे ब्रांड का handbag लेना ही था। फिर मिंत्रा पे एग्जॉटिक ब्रांड का मुझे ये handbag दिखा जिसकी प्राइस चौदह सौ रुपये थी और इसका कलर और डिज़ाइन दोनों ही बहुत अच्छे थे। इसके अंदर जगह बहुत ज़्यादा है, इसलिए मेरा सारा मेकअप का सामान आ गया और शादी वाले दिन इसको ही कैरी करने का सोचा है मैंने। ये clutch मैंने मीशो से लिया, प्राइस अभी मुझे याद नहीं है, मैं ऊपर फ़ोटो विथ प्राइस लगा दूंगी, डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगी अगर आप लोगों को लेना हो तो। बाकी नॉर्मल जो भी सूट वगैरह हम पहनते हैं उनके साथ ऐसे लाइट वेट clutch बहुत ज़्यादा अच्छे लगते हैं। नेक्स्ट है sling bag. आजकल राजपूती लेडीज़ इस टाइप का sling bag कैरी करती है सूट के साथ। अगर कोई आसपास के एरिया में जा रही है तो ज़्यादातर यही प्रेफर करती है क्योंकि इसमें जो भी छोटा मोटा सामान होता है वो आ जाता है। ये वाइन कलर का clutch Sonal मेरे लिए जोधपुर से लेकर आई। इसके ऊपर जरदोजी का काम हुआ हुआ है जो आपके वो पोशाकों के ऊपर भी देखने को मिलता है, और ये उसको पड़ा फाइव हंड्रेड में। और इस टाइप के जरदोजी वर्क के potli बैग और clutch बहुत ज़्यादा चल रहे हैं। और इसका जो बेस्ट पार्ट है कि इसको sling bag की तरह भी कैरी कर सकते हैं। ये मस्टर्ड कलर का handbag कोई भी फेमस ब्रांड का नहीं है, फिर भी मुझे आठ सौ में पड़ा क्योंकि इसकी क्वालिटी बहुत ज़्यादा अच्छी है। अगर हम लोग लोकल शॉप से ऐसे कोई दो सौ चार सौ में handbag ले लेते हैं तो वो बहुत जल्दी ही ख़राब हो जाते हैं बिना अपने यूज़ करे हुए। अगर कम प्राइस में क्वालिटी अच्छी मिल रही है तो ले सकते हैं। नेक्स्ट है ये clutch जिसके ऊपर फ़र है और जब हाथ में कैरी करते हैं तो बहुत ही सॉफ्ट लगता है, और ये मुझे मिला फाइव हंड्रेड का, और इसको ऐसे sling bag भी कैरी कर सकते हैं। ये मैंने लोकल शॉप से लिया था। इसके अंदर गोल्डन कलर की चेन है, इसके वजह से आप इस clutch को दो तरीके से यूज़ कर सकते हैं। ये ऑरेंज कलर का handbag मैंने सात सौ में लिया था और ये शॉप से ही लिया था। ये हैंड clutch मैंने लोकल शॉप से लिया था, वाइन कलर का है और मुझे ये मिला था दो सौ रुपये में। अगर आप channel पे नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा।